Good morning guys, welcome back to my channel ShareX Trading. मैं शैलेश कुमार सिंह। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की वीडियो की। और आज है 2 जनवरी 2024 और टाइम हो रहा है आठ बज के चौवन मिनट। ऑलराइट, तो चलिए जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं कि मार्केट के सेंटिमेंट्स आज के क्या हैं और हमारी ट्रेड प्लानिंग आज की क्या होने वाली है। ऑलराइट, तो दोस्तों आज के जो मार्केट सेंटिमेंट्स हैं वो हाईली नेगेटिव हैं। मार्केट में हमें एक डाउनसाइड मूवमेंट नजर आ रहा है और मार्केट में कोई भी पॉजिटिव सेंटिमेंट्स नहीं है। इस वजह से आज हम केवल और केवल डाउनसाइड ही ट्रेड करेंगे। डाउनसाइड ट्रेड करने का मतलब है या तो हम पुट को बाई करेंगे या कॉल को सेल करेंगे, ठीक है। एंड uh, मैं अगेन आपको, जैसा कि मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था कि कभी भी हमें सेंटिमेंट्स के बेस पे एंट्री नहीं लेनी है। सेंटिमेंट्स नेगेटिव है इसका मतलब ये नहीं है मार्केट खुलते हमें डाउन साइड एंट्री ले लेनी है। मार्केट खुलने के बाद जब तक सेंटिमेंट्स हमारे सेटअप से मैच नहीं करते और सेटअप हमारे सेंटिमेंट से मैच नहीं करता तब तक हम एंट्री नहीं लेते। तो जैसा कि आपने कल की भी लाइव मार्केट में देखा था, हमने इंतजार किया था, जब हमारे लेवल आ गए थे हमने तब एंट्री ली थी। सेम हम आज करेंगे। डाउन साइड हमारी आज एंट्री रहेगी क्योंकि मार्केट नेगेटिव सेंटिमेंट्स दिखा रहा है, बट कब? जब हमारे सेटअप पे प्रॉपर हमें डाउन साइड एंट्री मिलेगी। ऑलराइट, चलिए दोस्तों आ, मिलते हैं बाकी आगे की लाइव वीडियो में। Stay connected.
ऑलराइट दोस्तों, तो सवा नौ बज चुके हैं, मार्केट ओपन हो चुकी है और मार्केट डाउन साइड ही ओपन हुई है, बट यहाँ पे हमें तुरंत एंट्री नहीं करनी है, हमें थोड़ा सा यहाँ पे इंतजार करना होगा। एचपी स्कैल्पिंग के बेस पे एंट्री बनेगी, यहाँ पे शेयरएक्स ट्रेडर वैलिडेट कीजिएगा एचपी स्कैल्पिंग के अकॉर्डिंग, ठीक है। जिनको नहीं पता है मैं आगे बताता हूँ एचपी स्कैल्पिंग क्या होती है। और यहाँ पर मैंने लेफ्ट साइड में banknifty का ये चार्ट आप देख सकते हैं और राइट साइड में मैंने अड़तालीस हज़ार दो सौ की कॉल को लगा रखा है। ऑलराइट, तो जैसे जैसे banknifty डाउन जाएगी वैसे ही वैसे अड़तालीस हज़ार दो सौ की कॉल नीचे जाती रहेगी, ठीक है, उसका प्राइस डाउन होता रहेगा। एचपी स्कैल्पिंग में हम क्या करते हैं, हम थोड़ा सा मार्केट को अपोजिट डायरेक्शन में आने देते हैं, उसके बाद जब वो हमारे फेवर में दोबारा से आती है तब वहाँ से हम अपने हाई कैलकुलेशन करके वहाँ पर हम एंट्री करते हैं एचपी स्कैल्पिंग के बेस पे। तो अभी हम वेट करेंगे और एचपी स्कैल्पिंग के ही अकॉर्डिंग एंट्री करेंगे, बट ध्यान रखिएगा आज हम करेंगे डाउन साइड ही एंट्री, ठीक है, हम पॉजिटिव साइड आज एंट्री नहीं करेंगे। ऑलराइट दोस्तों, तो अड़तालीस हज़ार दो सौ की कॉल ने अपना जो है वो हाई लगा दिया है दो सौ अट्ठाईस सेवेंटी फाइव का, मतलब दो सौ अट्ठाईस रुपये पचहत्तर पैसे का। तो अब यहाँ से जब ये डाउन जाएगी, ठीक है, हमारी एंट्री बनेगी 205 पर। 205 पे जब ये दोबारा से इसका ऑप्शन का प्राइस आ जाएगा तब हम यहाँ पे इसे सेल करके चलेंगे, ठीक है। और अगर नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर हम आगे और वेट करेंगे मार्केट में, बट यहाँ से अगर प्राइस गिरता है और 205 तक आता है तो हमारी वहाँ पर एंट्री बन जाएगी, ठीक है। और हमारा जो स्टॉप लॉस एचपी स्कैल्पिंग में हो जाता है फिर वो वही हाई हो जाता है जिसको उसने अभी बनाया है, ठीक है। चलिए देखते हैं, थोड़ी देर वेट करते हैं, अगर प्राइस आता है तो एंट्री करते हैं।
ऑल राइट, तो काफ़ी नज़दीक आ चुके हैं हम अपने प्राइस के और मैं फटाफट से ऑर्डर रेडी रखता हूँ। ओके ऑल राइट, तो मैं यहाँ पर ऑर्डर पंच कर देता हूँ। एंड ओके, मेरी एंट्री थोड़ी सी लेट हुई है, 204 पे हुई है, कोई दिक्कत नहीं है, एक रुपये का डिफरेंस है, कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। तो यहाँ पर मेरी एंट्री 204 पर हो चुकी है और मेरा यहाँ पर स्टॉप लॉस क्या रहेगा, मेरा स्टॉप लॉस रहेगा 229 का, 228.75 जो इसने हाई बनाया था जहाँ से ये दोबारा से वापस आया है, यही मेरा हाई होगा, सॉरी यही मेरा स्टॉप लॉस होगा। और मैं फटाफट से स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा भी देता हूँ, जस्ट अ मिनट, ठीक है। ऑल राइट, तो आ, हमारा हाई जो है वो दो सौ अट्ठाईस पचहत्तर का, तो मैंने दो सौ उनतीस का यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा दिया है। और यहाँ पर हमारा टारगेट क्या होने वाला है, टारगेट होगा हमारा एक सौ तैंतालीस पॉइंट, सॉरी एक सौ तैंतालीस का, ठीक है, एक सौ तैंतालीस का हमारा यहाँ पर टारगेट होगा। मिनिमम हम यहाँ पर कम से कम साठ पॉइंट का, इकसठ पॉइंट का टारगेट रखते ही रखते हैं। और बाकी अगर आ, हमारा टारगेट हिट होता है तो हम रिमेनिंग को और ज़्यादा डीपर लेवल के लिए रखेंगे with the help of trailing stop loss. और जैसे जैसे ट्रेड हमारे फेवर में आती है हम अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर करके नीचे लाते रहेंगे, ठीक है। तो मैंने एंट्री कर ली है और वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। ऑल राइट दोस्तों, तो मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जो था वो 219 पर आ गया था और यहाँ पर ये हिट हो गया है, ठीक है। तो मैं ट्रेड से एग्जिट हो चुका हूँ। 219 मेरे थोड़ा सा यहाँ पर लॉस हुआ है, 219 पे मेरा एग्जिट हो गया और 204 पर मेरी एंट्री थी, मीन्स 15 पॉइंट्स का यहाँ पर मुझे लॉस हो गया। कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, छोटा सा लॉस है। आ, अगर हमें दोबारा से ट्रेड मिलती है तो हम दोबारा से एंट्री करेंगे और एक ट्रेड में अगर हमारा स्टॉप लॉस हिट भी हो जाता है तो हमें कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, बट सेटअप पे एंट्री मिलेगी हम तभी एंट्री करेंगे। अब अभी banknifty यहाँ से ऊपर जा रहा है। अब हमने डिस्कस किया था कि हमारे sentiments up side sorry down side के ही हैं, हम केवल और केवल आज डाउन साइड ही एंट्री करेंगे। तो यहाँ पर हमें अपना माइंडसेट चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। banknifty ऊपर जा रहा है, इसे जाने देंगे। अब अगेन दोबारा से हमें एंट्री मिलती है, हम दोबारा से एंट्री करेंगे, ठीक है। एंट्री हमारी एचपी स्कैल्पिंग बेस पे भी हो सकती है, ट्रिगर बेस पे भी हो सकती है। तो वेट करते हैं दोबारा से, अगर दोबारा से एंट्री मिलती है तो हम दोबारा से एंट्री करेंगे। ऑलराइट, चलिए। ऑलराइट दोस्तों, तो अगेन एचपी स्कैल्पिंग के बेस पे एंट्री मिल रही है। एक मिनट फटाफट से एंट्री बना लेता हूँ। ओके ऑल राइट, ठीक है। ऑलराइट दोस्तों, तो मैंने यहाँ पर एंटर कर लिया है। दोबारा से मैंने इसी कॉल को शॉर्ट किया है 206 के रेट पे, ठीक है। तो अगेन मेरा यहाँ पर जो स्टॉप लॉस है वो 230 का होगा, ठीक है। 206 पे एंट्री है, अगेन 24 पॉइंट्स का छोटा सा एक स्टॉप लॉस होगा। और यहाँ पर मेरा अगेन जो टारगेट है वो एज यूजुअल बड़ा होगा, मेरा कम से कम यहाँ पर बासठ पॉइंट का टारगेट हो गई होगा, मतलब 144 का इनिशियल टारगेट होगा पहला, ठीक है। तो ऑलराइट दोस्तों, एक में हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो गया, हमें 15 पॉइंट्स का लॉस हुआ।
दूसरी ट्रेड में हम फिर से एक्टिव हो गए हैं और अगर यहाँ से दोबारा से banknifty ऊपर जाता है, हमारा दोबारा से स्टॉप लॉस हिट होता है, नो प्रॉब्लम। अगर हमें सेकंड कोई अदर एंट्री मिलेगी हम फिर से एंट्री करेंगे, बट हम एंट्री डाउन साइड ही करेंगे, ठीक है। तो मैंने अपना स्टॉप लॉस भी लगा दिया है, टारगेट भी लगा दिया, 144 का टारगेट लगा दिया है और स्टॉप लॉस अपना 230 का लगा दिया है। देखते हैं क्या होता है। अगेन हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट होता है या हमारा टारगेट हमें मिलता है, ठीक है। ऑल राइट दोस्तों, तो बहुत ही बढ़िया मूवमेंट और हमारे यहाँ पे 144 का जो टारगेट था वो हिट हो चुका है। अब मैंने आधी क्वांटिटी एग्जिट पे लगाई थी, आधी क्वांटिटी अभी मेरी बची हुई है डीपर लेवल के लिए, बट मैं यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को बहुत नज़दीक ले आऊँगा ताकि अगर यहाँ से रिवर्सल भी आता है तो मैं आज एक अच्छा प्रॉफिट लेके जाऊँ ही जाऊँ। फिलहाल मैंने बासठ पॉइंट का यहाँ पर जो है अपना टारगेट अचीव किया है और पिछली ट्रेड में हमें 15 पॉइंट्स का लॉस हुआ था, तो अगर हम उसे लेस कर दें तो अभी भी हम 47 पॉइंट का तो प्रॉफिट हमने श्योर शॉट कर ही लिया है, ठीक है। और अगर मार्केट और फेवर में रहती है तो और नीचे जाती है तो 48,200 के जो कॉल है उसका प्राइस और डाउन होगा। आ, देखते हैं दोस्तों कहाँ तक जाती है। With the help of trailing stop loss मैं इसे ट्रेल करता रहूँगा। Okay
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best.
All right दोस्तों, तो ये अपना 108 का लो लगा के और वापस 125 पर आ गई है और मैंने अपना 125 पे स्टॉप लॉस लगा दिया था और मुझे यहाँ पर अगेन हाफ क्वांटिटी में मुझे बासठ पॉइंट मिले थे और बाकी रिमेनिंग क्वांटिटी में मुझे यहाँ पर ऑलमोस्ट 81 पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। तो अगर हम इसमें से 15 पॉइंट स्टॉप लॉस के निकाल भी दें तब भी आज हम एक अच्छे प्रॉफिट में क्लोज हुए हैं। ऑल राइट, तो I am done for the day. और हो सकता है यहाँ से banknifty दोबारा से रिकवर कर जाए, मार्केट ऊपर चला जाए, या हो सकता है और ज़्यादा नीचे डाउन साइड मूवमेंट दिखा दे, बट चूंकि हमारा टारगेट हिट हो चुका है, हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी हिट हो चुका है अच्छा प्रॉफिट दिखाने के बाद, तो ओवरऑल हम बहुत अच्छे प्रॉफिट में आज क्लोज हुए हैं। तो अब हम आगे एंट्री नहीं करेंगे, ठीक है। तो ऑलराइट दोस्तों, लर्निंग आज की आपको ये लेना है कि आपको अपने सेटअप पे ट्रस्ट रखना है, कभी भी घबराना नहीं है। जो आपने अपना रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करा है उसे प्रॉपर चेक करके मेंटेन करिए एंड अपने सेटअप पे ट्रस्ट कीजिए। ट्रेड का कुछ भरोसा नहीं है, एक बार गलत जाएगी, दो बार गलत जाएगी, बट अगर आपका सेटअप ठीक है तो तीसरी बार ट्रेड सही जाएगी, और जब वो तीसरी बार ट्रेड सही जाएगी तो आपका रिस्क रिवॉर्ड ऐसा होना चाहिए कि जो वो दो ट्रेडें गलत गई थी उनका लॉस भी निकल जाए और आपको at the end of the day profit ही मिले, ठीक है। चलिए दोस्तों, I am done for the day, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.